इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. मोकसबलेस 500 mg कैपसूल दवाओं का मिश्रण है. यह विभिन प्रकार के जीवानू संक्रमन और संक्रमक दस्त के इलाज के लिए निर्धारित है. यह सूक्ष्म जीवों के खिलाफ उनकी वृद्धी को रोकने के लिए लड़ता है. यहांत में अच्छे बैक्टीरिया के विकास को बढ़ावा देकर पाचन की प्रक्रिया में भी सुधार करता है. मोकसबलेस 500 mg कैपसूल एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है. इसे नुस्खे के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है. इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए. लेकिन बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए. दवा को बिना कुछ ले या चबाई पूरी तरह से निगल लिया जाना चाहिए अनुशन सित्खुराक से अधिक का सेवन न करें क्योंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पढ़ सकते हैं यदि आपको एक खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें बहतर महसूस होने पर भी उपचार पूरा किया जाना चाहिए इस दवा के सामान ने दुशप्रभाव मतली, उल्टी, दस्थ, पेट दर्द, चिकते आदी हैं यदि कोई भी दुशप्रभाव बढ़ जाता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया यानी की चिकते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं तो आपको ततकाल चिकित सा सहायता लेनी चाहिए दुशप्रभावों को दूर करने या उनसे बचने के लिए आपको खूब पानी पीकर खुद को हाइडरेट रखना चाहिए और स्वस्थ और संतुलित आहार का पालन करना चाहिए इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप किसी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रही है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए शराब के सेवन से बचें क्यूंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधे को नीनदापन हो सकता है यह आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षंता को कम नहीं करता है लेकिन अगर आपको नीन्द या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद